Hi, good evening to all of you. मैं डॉक्टर कुलदीप सरकार। आज हम एमपी के जितने चर्चित व्यक्ति रहे इस साल के, उसकी सीरीज का दूसरा वीडियो लेकर आए हैं। इससे पहला वाला वीडियो आप लिंक पे जाकर देख सकते हैं। चलो तो हम देखते हैं। सबसे पहले ये है बृजेंद्र सिंह राठौर, जो टीकमगढ़ के पृथ्वीपुर और निवाड़ी दोनों विधानसभा क्षेत्रों से विधायक रह चुके हैं। कमलनाथ सरकार में कैबिनेट मंत्री थे। इनका हाल ही में निधन हो गया है। तो आपसे पूछ सकते हैं बृजेंद्र सिंह राठौर, ये इसलिए भी चर्चा में है क्योंकि ये लोक लेखा समिति के अध्यक्ष थे। ध्यान रखना, चाहे वो संसद हो, चाहे वो विधानसभा हो, चाहे सेंट्रल में पार्लियामेंट हो, चाहे स्टेट में लेजिस्लेटिव असेंबली हो, विपक्ष के नेता को लोक लेखा कमेटी का अध्यक्ष बनाते हैं। अब लोक लेखा कमेटी क्या है, तो जब भी सरकार के खर्चों की जांच कैग करता है तो वो अपनी रिपोर्ट राष्ट्रपति को देता है, राष्ट्रपति इसको संसद में रखवाता है। जैसे ये लोकसभा अध्यक्ष के पास पहुंचेगा तो वो लोक लेखा कमेटी बनाएगा। ठीक है, लोक लेखा कमेटी, तो सरकार के खर्चे की जांच कौन करना चाहिए? विपक्ष। तो अगर भाजपा की सरकार होगी तो कांग्रेस का नेता बनेगा, इसलिए ये कांग्रेस के हैं और इसीलिए ये शिवराज सिंह चौहान के समय लोक लेखा समिति के अध्यक्ष थे बृजेंद्र सिंह राठौर जी। अगली खबर ये है श्रीवास्तव जी, पूरा नाम इनका है अजीत श्रीवास्तव। ये रेरा, रेरा मतलब रियल एस्टेट रेगुलेशन अथॉरिटी, भू संपदा विनियामक प्राधिकरण के अध्यक्ष बन गए। इसका मतलब क्या है, तो मध्य प्रदेश में जितना भी रियल एस्टेट, रियल एस्टेट मतलब प्लॉट खरीदना, प्लॉट बेचना, उन पर कंस्ट्रक्शन, इन्हें रियल एस्टेट का बिजनेस कहते हैं। और चूंकि ये सबसे महंगा बिजनेस है और ये बिल्कुल रेगुलर होना चाहिए, रेगुलरिटी होनी चाहिए। क्यों? क्योंकि मैंने एक फ्लैट खरीदा, पता चला उसकी गुणवत्ता खराब थी, एक फ्लैट खरीदा वो पहले ही दो तीन लोगों को बेचा गया। इसका मतलब एमपी में जितना भी रियल एस्टेट का बिजनेस होता है उसको कौन कंट्रोल करता है? RERA, RERA real estate regulator authority, भू संपदा विनियामक प्राधिकरण। इसके अध्यक्ष कौन बने हैं? अजीत श्रीवास्तव जी। अगला, अब देखिए ये जो राष्ट्रीय क्रांतिवीर अवार्ड है, ये एक फ्रीडम फाइटर हैं रामचंद्र रघुवंशी काका जी, इनकी याद में राष्ट्रीय क्रांतिवीर अवार्ड दिया जाता है। इस साल का जो तेईसवां राष्ट्रीय अवार्ड है वो दिया गया था मूसल गांवकर जी को, केशव राव मूसल गांवकर जी को इस साल का राष्ट्रीय क्रांतिवीर अवार्ड। तो मध्य प्रदेश में उज्जैन में देश भावना, देश प्रेम की भावना या देश के भले के लिए काम करने वालों को हर साल राष्ट्रीय क्रांतिवीर अवार्ड मिलता है। ये प्रसिद्ध स्वतंत्रता सेनानी रामचंद्र रघुवंशी की याद में दिया जाता है। जो तेईसवां है या इस साल का जो क्रांतिवीर अवार्ड है वो केशव राव मूसलगांवकर को दिया जाएगा गया था। पिछले साल दिया गया था इन महिला को। ये आप लोग कमेंट सेक्शन में मुझे कमेंट करके बताना ये महिला कौन है जिन्हें पिछले साल का राष्ट्रीय क्रांतिवीर अवार्ड दे दिया गया था।
मैं आपको एक हिंट दे रहा हूं, ये वही वकील है जिन्होंने निर्भया रेप कांड में दोषियों को फांसी की सजा दिलवाई थी। ये निर्भया की माता और निर्भया के पिताजी है। तो आप लोगों को कमेंट सेक्शन में करना है कि पिछले साल का क्रांतिवीर अवार्ड किसको मिला। हिंट मैंने दे दी, इन्होंने ही निर्भया का केस लड़ा था। चलिए अगली खबर की ओर चलते हैं। तो यह है अरुण कुमार मिश्रा जी, ये सुप्रीम कोर्ट के जज थे, मध्य प्रदेश से बिलोंग करते हैं, ग्वालियर के जीवाजी यूनिवर्सिटी से लॉ की पढ़ाई की है। इसके अलावा कई राज्यों में, राज्यों में हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस भी रह चुके हैं। तो इनको अब एनएचआरसी राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग का अध्यक्ष बनाया गया। तो अरुण कुमार मिश्रा जी को राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग का अध्यक्ष बनाया गया। अब देखो हमारे सिलेबस में आयोग है नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन। एक चीज देखिए, अभी 2019 में इसमें संशोधन हुआ, अमेंडमेंट हुआ। जब ये संशोधन नहीं था तो ये शर्त थी कि राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग का अध्यक्ष एनएचआरसी का चेयरमैन वही हो सकता है, चेयरमैन नहीं चेयरपर्सन, क्योंकि चेयरमैन या चेयरवुमन दोनों हो सकते हैं। तो चेयरपर्सन वही हो सकता है जो सुप्रीम कोर्ट का चीफ जस्टिस रहा हो, सुप्रीम कोर्ट का मुख्य न्यायाधीश रहा हो। लेकिन 2019 के संशोधन के बाद इस शर्त को हटा दिया गया है। इसी वजह से जो अरुण कुमार मिश्रा जी हैं ये कभी भी सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश नहीं रहे, ये केवल सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश थे। फिर भी ये मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष बन गए क्योंकि 2019 में हो चुका है संशोधन। अगली खबर, एक बुक है, एक डॉक्यूमेंट्री है, pandemic away from the motherland. तो कोविड को पेंडेमिक बोला गया। पेंडेमिक का मतलब है जो लगभग लगभग संपूर्ण विश्व या लगभग लगभग एक महाद्वीप में फैल गई हो। तो कोविड के समय डॉक्टर्स ने अपने देश से दूर रह के इलाज किया, उनके ऊपर डॉक्यूमेंट्री बनी है पेंडेमिक अवे फ्रॉम मदरलैंड। अब ये इतनी चर्चा में क्यों है? ये बनाई है श्वेता राय ने, ये बनाई है श्वेता राय, ये है श्वेता राय, ये हॉलीवुड लॉस एंजलिस में डायरेक्टर हैं। अभी हमने वर्ल्ड ज्योग्राफी में आप लोग जाके या तो अभी या कल मॉर्निंग तक अपलोड हो जाएगा वर्ल्ड ज्योग्राफी में नॉर्थ अमेरिका, उसमें मैंने बताया कि कैलिफोर्निया में लॉस एंजलिस नाम का शहर है जहां हॉलीवुड है, वहीं के डायरेक्टर, इन्होंने ये डॉक्यूमेंट्री बनाई है। ये डॉक्यूमेंट्री इसलिए फेमस है क्योंकि इसको ऑस्कर के लिए नॉमिनेट किया है। तो श्वेता राय जी की जो डॉक्यूमेंट्री है पेंडेमिक अवे फ्रॉम मदरलैंड, इसको ऑस्कर के लिए नॉमिनेट, मतलब ऑस्कर के लिए सूचित हो गई है। अब जीत पाती है कि नहीं जीत पाती है बात का विषय है। अगला, ग्वालियर के सत्येंद्र सिंह और योगेश मालवीय। सत्येंद्र सिंह ग्वालियर के हैं, योगेश मालवीय शाजापुर के हैं। जो सत्येंद्र सिंह है विकलांग है और इन्होंने इंग्लिश चैनल पार किया था, जो इंग्लैंड और फ्रांस को अलग करता है। इंग्लिश चैनल इंग्लैंड और फ्रांस को अलग करता है, इसको पार करने वाले ये पहले विकलांग व्यक्ति हैं। ये मलखंब के गुरु हैं योगेश मालवीय जी, ये योगेश मालवीय जी हैं। इनको ये मलखंब के हैं, इन्हें भी राष्ट्रीय खेल पुरस्कार मिला है। तो राष्ट्रीय खेल पुरस्कार ये है सत्येंद्र लोहिया जी ग्वालियर के पहले विकलांग व्यक्ति जिन्होंने इंग्लिश चैनल पार किया, और ये है योगेश मालवीय जो मलखंब से संबंधित हैं। ये ध्यान रहे, योगेश मालवीय जी को इस साल का द्रोणाचार्य अवार्ड भी मिला है, तो इन्हें राष्ट्रीय खेल अवार्ड भी मिला है, द्रोणाचार्य अवार्ड भी मिला है। चलो अगली, यह बबीता राजपूत जो छतरपुर के अंगरोठा गांव की है, इन्होंने एक पहाड़ी को काटा और यहाँ एक झील बना दी और इसका पूरा तालाब में पानी गया। तो यहाँ एक तालाब था, सूख गया था। बबीता राजपूत जी ने यहाँ पहाड़ी को कटवा के इन्होंने कई कई महिलाओं को स्वयं सहायता समूह में जोड़कर पहाड़ी की खुदाई करवा के जल संरक्षण किया। इसलिए मोदी जी ने मन की बात में इनका उल्लेख किया जल संरक्षण। बबीता राजपूत, छतरपुर, अंगरोठा। चलते हैं आगे। अगली खबर, ये इंदौर के हर्ष चौहान और इनको राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग नेशनल ट्राइबल कमीशन का अध्यक्ष बनाया गया, जो हमारे सिलेबस में है, आर्टिकल 338 में है। पहले ये 338 में दोनों थे, एससी और एसटी। नवासी में संविधान संशोधन 2003 के द्वारा एससी को 338 में रहने दिया, 338 ए में अलग कर दिया। अब आप लोगों के लिए कमेंट सेक्शन में क्वेश्चन है, आप बताइएगा कि एससी की परिभाषा संविधान में किस अनुच्छेद में है और एसटी की परिभाषा संविधान के किस अनुच्छेद में। तीसरा, ओबीसी की भी किस अनुच्छेद में, क्योंकि ओबीसी आयोग भी संविधान में है। तो आपको कमेंट सेक्शन में बताना है एससी, एसटी और ओबीसी की परिभाषा आपको संविधान में कहां मिलेगी। तो ये राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग के अध्यक्ष हर्ष चौहान, जो मध्य प्रदेश से बिलोंग करते हैं। चलो अगली खबर, कालिदास पुरस्कार प्राप्त बंसी कौल, इन्हें कालिदास पुरस्कार मिल गया, इसलिए एमपी से भी रिलेटेड है कि कालिदास पुरस्कार एमपी मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा मिलता है। तो बंसी कौल जो डायरेक्टर हैं थिएटर में, इन्हें कालिदास मिला था और इन्हें इनका निधन हो गया। इसके अलावा ये संगीत नाटक एकेडमी अवार्ड भी प्राप्त कर चुके हैं। चलो अगली खबर, ये है गौरा अर्जरिया, इन्होंने उत्तरकाशी में केदार कांठा, एक चोटी है 12000 फीट पे, उसके उस पर इन्होंने तिरंगा फहराया। तो पन्ना की गौरा अर्जरिया, पन्ना आपको पता हीरे के लिए फेमस है, तो पन्ना की गौरा अर्जरिया ने केदार पाठा पे, केदार कांठा पर तिरंगा लहराया। ये केदार कांठा उत्तराखंड में है। अब आपसे सवाल है कि ऑस्ट्रेलिया की कियोस्कू में, अभी जो ऑस्ट्रेलिया की सबसे ऊंची चोटी है, मैंने पिछले वीडियो में डाला था, आंसर बताना है, मध्य प्रदेश की किस महिला ने ऑस्ट्रेलिया की सर्वोच्च चोटी कियोस्कू पे तिरंगा फहराया? गौरा अर्जरिया ने केदार कांठा उत्तराखंड में फहराया। अगला, यह है नाजिरा खान, श्योपुर की आंगनवाड़ी कार्यकर्ता। इन्होंने कोविड में ड्यूटी की गांव के विरोध के बाद भी इनको अभी राष्ट्रीय महिला आयोग ने Covid warrior women of the year का अवार्ड दिया है। ये नाजिरा खान है, इन्हें Covid women warrior of the year राष्ट्रीय महिला आयोग ने बोला है। इन्होंने ही जब पहली लहर में, फर्स्ट वेव में जब मजदूर लौटे थे तो उनके परीक्षण गांव के बाहर ही इन्होंने स्कूल वगैरह में, पंचायत भवन में रुकवाया, सबकी टेस्टिंग की, जो नेगेटिव थे उनको ही जाने दिया। गांव वालों ने विरोध किया, मजदूर कहते हम नहीं टेस्ट कराएंगे, फिर भी नाजिरा खान ने काम किया। इसी वजह से नाजिरा खान को नेशनल वोमेन कोविड वॉरियर का अवार्ड मिला। ये श्योपुर की रहने वाली हैं। अगली खबर, ये वर्ण्यम शर्मा छह साल के हैं और इनको इंडिया बुक ऑफ रिकॉर्ड में दौड़ने के लिए इंडिया बुक ऑफ रिकॉर्ड में दर्ज किया गया। अभी इस साल 26 जनवरी को इन्होंने 250 किलोमीटर की दौड़ भी लगाई है। केवल छह साल के हैं वर्ण्यम शर्मा, होशंगाबाद के। दौड़ने के लिए इन्हें इंडिया बुक रिकॉर्ड में शामिल किया गया। अगली खबर, दो लोग, ये है कुंवर बेचैन और ये है शिव ओम अंबर। इन दोनों को इस साल का कवि प्रदीप अवार्ड, तो आपसे पूछा जाएगा इस साल का कवि प्रदीप अवार्ड किसको मिला, तो कुंवर बेचैन साहब को और शिव ओम अंबर साहब को। अगली खबर, आईपीएस अधिकारी रविंद्र और धर्मवीर, ये रविंद्र है, ये धर्मवीर है। कोविड के समय बहादुरी से काम करने के लिए इस साल इन्हें राष्ट्रीय वीरता पुरस्कार, तो मध्य प्रदेश के दो आईपीएस ऑफिसर, ये हैं रविंद्र और ये है धर्मवीर, इनको मिला है वीरता पुरस्कार। चलिए अगली चीज, ये है गुर्जर साहब, सतीश गुर्जर। इन्होंने अभी चित्रकला के लिए फेमस है। इन्होंने 1500 किलो अनाज से अब्दुल कलाम जी का पोर्ट्रेट बनाया। देखिए ये अब्दुल कलाम जी का चित्र है जो सतीश गुर्जर ने, जो हरदा के रहने वाले हैं, हरदा के सतीश गुर्जर जी ने 1500 किलो से ये अनाज से पूरा पोर्ट्रेट बनाया है अब्दुल कलाम जी का, इसलिए इन्हें इंडिया बुक रिकॉर्ड में शामिल किया। तो एमपी के दो लोग हैं, एक वरण्यम शर्मा जो छह साल के बच्चे हैं, इनको दौड़ के लिए इंडिया बुक रिकॉर्ड में शामिल किया, और ये है हरदा के सतीश गुर्जर जिन्होंने अब्दुल कलाम का पोर्ट्रेट 1500 किलो से बनाया, इनका भी नाम इंडिया बुक रिकॉर्ड में शामिल किया। ये है देशराज पटेरिया जी, प्रसिद्ध लोक गायक, छतरपुर के रहने वाले हैं, जिनका हाल में ही निधन हो गया। तो हमने आज इस वीडियो में दो लोगों के नाम लिए छतरपुर से, एक बबीता राजपूत जी जिन्होंने पहाड़ी को काटकर झील बनाई थी, प्रधानमंत्री जी उनका नाम लिया था। अगला, ये दो टीचर, एक शाहिद अंसारी है, एक पंकज जैन है, शाहिद अंसारी और एक संजय जैन है, सॉरी। जो शाहिद अंसारी है वो छिंदवाड़ा के हैं और जो संजय जैन है वो टीकमगढ़। इन लोगों ने क्या किया, अपने स्कूल में ऐसी व्यवस्था की कि बच्चों को हर जगह से पढ़ने का मिला। जैसे शाहिद अंसारी जी, इन्होंने पूरे स्कूल में ऐसे बना दिया ए बी सी डी, आप खेल सकते हो, पढ़ सकते हो। ऐसे संजय जैन ने जितने भी चट्टान थे, स्कूल के पीछे पहाड़ था, उन्होंने ने जोड़ घटाना, अल्फाबेटिकल, पहाड़े सब लिख दिया। तो नए नए नवाचार के लिए छिंदवाड़ा के शाहिद अंसारी और टीकमगढ़ के संजय जैन को इस साल राष्ट्रीय शिक्षक का अवार्ड, नेशनल टीचर का अवार्ड मिला है। दोनों ने अपने स्कूल में कई सारे नवाचार किए हैं सरकारी स्कूल में, जिससे बच्चों का मन लगा रहे। इसके अलावा हमने लास्ट वीडियो में क्या देखा था, ग्लोबल टीचर का अवार्ड पहली बार किसको मिला है, तो मिला था रंजीत सिंह दिसाले महाराष्ट्र के। तो अगर पूछे अंतरराष्ट्रीय शिक्षक का अवार्ड पहली बार मिला इंडियन को, रंजीत सिंह, बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ग्लोबल टीचर का अवार्ड पहली बार इंडिया में किसी को मिला है, वो मिला है रंजीत सिंह दिसाले महाराष्ट्र के। इन्होंने क्या किया, इन्होंने पूरी किताबों को क्यू आर, क्यू आर का फुल फॉर्म है क्विक रिस्पॉन्स, तो क्यू आर कोड में कन्वर्ट कर दिया। तो ग्लोबल टीचर अवार्ड मिला रंजीत सिंह, जबकि नेशनल टीचर अवार्ड मिला दो लोगों, छिंदवाड़ा के शाहिद अंसारी और टीकमगढ़ के संजय जैन।
अगली बड़ी खबर की ओर चलते हैं। तो वापस योगेश मालवीय जी, जिनको अभी राष्ट्रीय खेल पुरस्कार मिला, इसके अलावा एमपी शूटिंग एकेडमी के एमपी शूटिंग एकेडमी के जसपाल राणा। तो इस साल द्रोणाचार्य अवार्ड पांच लोगों को मिला। जब हम खेल की बात करेंगे पांचों पढ़ेंगे। इसमें एमपी से रिलेटेड दो हैं, एक है योगेश मालवीय साजा से मलखंभ से संबंधित, और ये जसपाल राणा निशानेबाजी से संबंधित। तो आपसे पूछ सकता है कि हाल में ही योगेश मालवीय जी को द्रोणाचार्य अवार्ड जो कोच के लिए मिलता है, ये किस खेल से संबंधित है? तो आंसर है मलखंभ। आपसे पूछा जाएगा हाल में ही जसपाल राणा जी को द्रोणाचार्य अवार्ड मिला है, किस खेल से संबंधित है? शूटिंग। चलिए अगला, एमपी शूटिंग अकादमी 2007 भोपाल। अभी खेल की एक वीडियो क्लास, अभी खेल स्पोर्ट्स की एक वीडियो अपलोड होगा, आप लोग उसको जरूर देखिएगा। ये शिवराज सिंह चौहान जी, ये प्लाज्मा डोनेट करने वाले पूरे देश में पहले मुख्यमंत्री है। तो शिवराज सिंह चौहान जी पहले ऐसे मुख्यमंत्री है जिन्होंने प्लाज्मा डोनेट किया था। यह है मुकेश शर्मा। मन की बात में प्रधानमंत्री जी ने इनसे बात की थी। यह विदिशा में एक गांव के सहकारी समिति के प्रबंधक है। ध्यान रखना, जो प्राइमरी सहकारी समितियां होती है वो किसान मिलकर बनाते हैं। तो विदिशा में मुकेश शर्मा जी उस प्रबंधक समिति के अध्यक्ष थे। मोदी जी ने इनसे बात की और यूरिया के बारे में जानकारी ली कि आप लोग कितना यूरिया देते हैं, यूरिया सरकार से मिलता है कि नहीं। तो ये आप ध्यान रखना, मध्य प्रदेश के जितने लोगों से मन की बात में मोदी जी ने बात की है उन पर जरूर एक क्वेश्चन आएगा। मोदी जी से कितने क्वेश्चन बनेंगे इस पर भी एक वीडियो आने वाला है। तो मुकेश शर्मा जी ये विदिशा के किसान हैं और वहां की प्राथमिक सहकारी समिति के अध्यक्ष हैं, इनसे बात की। छतरपुर में बबीता राजपूत से जल संरक्षण के लिए बात की थी। चलो इसके बाद ये श्योपुर के विष्णु गर्ग डॉक्टर, इन्हें डॉक्टरेट की समाज कल्याण, वहां श्योपुर में बाल मृत्यु दर को रोकने के लिए इन्हें डॉक्टरेट ऑफ सोशल वर्क की डिग्री दी गई। तो आज के लिए इतना काफी है। इसके बाद हम जल्दी दूसरे वीडियोज भी लाने वाले हैं। आप वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और हमसे बने जुड़े रहें। All the best, thank you.